आई अब्रीवान स्वागत ये फिर्छे मेरे यूटूब चैनल पर ये देखिए ये खुद्री का पेंड़ है ये देखिए खुद्री कितना फ्रेस निकला है इसमें हाथ से नहीं लगाया गया इसमें यानी अंदर इसका फूल नहीं डला गया है ये शिर्फ मेशिन से पाउ इसको दो पीस बोलते हैं, यानि एक दाना पर यह वाला देखिए, इसको टो पीस बोलते हैं इसको, और थ्री पीस भी होता है, इसको थ्री पीस बोला जाता है, यानि तिन जगा निकला है, इसको थ्री पीस बोलते हैं, लेकिन दाना बहुत अच्छा निकला है, यह सिर्फ मेशिन से पावडर मारा गाया है, इसमें, और आप लोग को जानना है तो आप लोग भी मार सकते हो, पावडर सिर्फ, अगर ज़्यादा बड़ा मजरा है तो आप लोग का, यानि एक किलो पा यह देखिये, बहुत अच्छा है, यहाद से इसमें फूल नहीं डाला गाया है, बस मेशिन से शिर्फ पावडर मारा जाता है, अगर आप लोग शिर्फ एक किलो आटा पे एक किलो पावडर डालेंगे, मेल ट्रीज का, तो आप 15-2000 तक मार सकते हो, एक किलो आटा पे, एक क किलो आटा पर और एक किलो पावडर पर, 1500-2000 तक मार सकते हो, शिर्फ दो ही आदमी पूरा कैप्चर कर लेंगे, अगर मेशिन से मारेंगे तो, यह दोखिये, चार तरफ शिर्फ मेशिन से ही मारा गाया हुआ है, पावडर, यह दोखिये, दाना कितना अच्छा फ्रेश आय है, इसमें दो पीस, थ्री पीस, कुछ भी नहीं है, पुरा फ्रेश दाना है, यह देखिये, अगर आप लोग को पता नहीं है, खजुर के बारे में थे, आप मुझे कमेंट पर पूच सकते हो, कमेंट जरूर करिए, अगर कुछ भी जानकारी चाहिए तो, खजुर के बारे में आप लोग को जरूर रिपलाई करूंगा, यह देखिये, पूरा अच्छा दाना है, सब, बस कहीं कहीं पर एक दो पीस, दो पीस, थ्री पीस है, बाकी सब अच्छा है, अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है, तो प्लीज कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, थेंक्यो फर वाचिंग,